हेलो दोस्तों, मैं राजन प्रीतम और आप देख रहे हैं ऑल इन वन पैंसठ पैंसठ यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे roinet की आईडी से pan card कैसे बनाते हैं या आप अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप से कैसे pan card बनाएंगे। तो इन सब बातों की जानकारी हम इस वीडियो में देंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप का कोई भी ब्राउज़र ओपन करेंगे। तो मेरे पास गूगल क्रोम ब्राउज़र है, इसको ओपन करेंगे और सर्च वाले आइकन में roinet Xpresso लिखेंगे और सर्च करेंगे। तो उसके बाद आपको welcome to Xpresso bill shop देखने को मिलेगा, तो उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यह इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसके बाद आप यूजर कोड में यूजर कोड डालेंगे और पासवर्ड में पासवर्ड फिल करेंगे। दोस्तों, आपके पास अगर roinet का पार्टनर आईडी नहीं लिए हैं तो आप डिस्प्ले पे शो नंबर पे आप कॉल करके या message करके यूजर आईडी ले सकते हैं और अपने घर या अपने दोस्तों का या आप अगर दुकान रखे हैं तो उस कस्टमर का आप pan card बना सकते हैं और अच्छा खासा इनकम कमा सकते हैं। तो चलिए अब यहाँ पे अपना यूजर कोड और पासवर्ड फिल करेंगे। उसके बाद कैप्चा फिल करेंगे और लॉगिन पे क्लिक करेंगे। तो थोड़ा सा रिफ्रेश होगा और उसके बाद आपको ये इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसमें आप बहुत से वर्क कर सकते हैं। चैनल है, वॉलेट है, सर्विस है, pan card है, हेल्प डेस्क है, एम आई एस है, डॉक्यूमेंट है और ट्रेनिंग है। इसमें बहुत से सर्विस मिलेगी आपको। तो अभी फ़िलहाल हम आपके pan card को ऑनलाइन करके बताएंगे pan card कैसे ऑनलाइन करते हैं। इन सभी चैनल, वॉलेट, सर्विस और help desk, M I S, document, training, इस सब पर भी जल्दी ही वीडियो अपलोड करेंगे। तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन प्रेस कर लेंगे ताकि आपको वीडियो मिस ना हो। तो चलिए हम pan card के लिए pan card पर क्लिक करेंगे और ये थोड़ा सा रिफ्रेश होगा और आपको ये इंटरफेस देखने को मिलेगा, U T I PAN online service. तो हमको न्यू pan card बनाना है, इसके लिए अप्लाई न्यू पैन और अप्लाई फॉर पैन उनचास ए पे क्लिक करेंगे। तो आपको ये थोड़ा सा रिफ्रेश होगा और आपको ये ओपन हो जाएगा। तो हम यहाँ पे फॉर्म उनचास ए आएगा, उसके बाद यहाँ पे फिजिकल एप्लीकेशन इंस्ट्रक्शन आएगा, ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद फिजिकल मोड या डिजिटल मोड, तो हमको फिजिकल मोड में करना है, आप डिजिटल मोड भी कर सकते हैं। उसके बाद फिजिकल मोड के बाद यहाँ पे स्टेटस ऑफ द एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आप इंडिविजुअल कर लेंगे। और उसके बाद वेदर your from difference या एनआरआई कैटेगरी, इसको हम नो करेंगे।
PAN card mode, PAN card mode में दो आएगा option, both physical PAN card, e PAN card और e PAN only, no physical PAN card. Both physical PAN card पे क्लिक करेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको अगला स्टेप ये आएगा, पर्सनल डिटेल्स। तो रेफरेंस नंबर आपको ये सामने दिखाई दे रहा है, इस रेफरेंस नंबर को कॉपी कर लेंगे या कहीं लिख लेंगे और उसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। तो आइए अब नीचे पर्सनल डिटेल्स को फिल करेंगे। पहले इसमें हम टाइटल सेलेक्ट करेंगे, जो भी श्री एस एम टी या जो भी आपको सेलेक्ट करना वो कर लेंगे। और यहाँ पे फर्स्ट नेम चूज करेंगे आधार कार्ड के अकॉर्डिंग। आपको बता दें यहाँ पे जो भी नाम या जो भी एड्रेस डालेंगे वो आधार कार्ड के ही अकॉर्डिंग डालेंगे, अन्यथा ये रिजेक्ट हो जाता है pan card. उसके बाद लास्ट नेम डाल देंगे और यहाँ पे नेम ऑफ कार्ड आ रहा है, जो भी आपके कार्ड पे नाम आएगा वो नाम आएगा। उसके बाद एनी अदर नेम, अगर दूसरा नाम हो तो यस करेंगे, अन्यथा नो करेंगे। और जेंडर को मेल फीमेल जिसका बना रहे हैं वो फिल करेंगे। और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, इस कैलेंडर के अनुसार डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे। उसके बाद एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन, इसमें ऑफिस या रेसिडेंस सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप ऑफिस रहते हैं तो ऑफिस सेलेक्ट करेंगे, अन्यथा रेसिडेंस सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचा में रेसिडेंट स्टेट है और ऑफिस स्टेट है। आप जिस तरह एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन डाले हैं उसी हिसाब से इसमें फिल करेंगे। रिप्रेजेंटेटिव स्टेट यानी जो स्टेट पहले फिल किया उस स्टेट को फिर से फिल करेंगे। और उसके बाद आधार नंबर फिल करेंगे, अपने आधार कार्ड के अकॉर्डिंग आधार नंबर फिल करेंगे। और उसके बाद इन्वॉल्वमेंट आईडी में क्लिक करेंगे तो री इंटर आधार नंबर आएगा, इस पर फिर से आधार नंबर फिल करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। उसके बाद नेम एज पर आधार यानी आधार कार्ड के अकॉर्डिंग ही इसमें नेम फिल करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको ये इंटरफेस देखने को मिलेगा, document details, identity proof. Identity proof में आप जो भी दे सकते हैं, तो मेरे पास आधार कार्ड है, उस आधार कार्ड को देंगे। और उसके बाद एड्रेस प्रूफ के लिए आप क्या देंगे, तो आधार कार्ड ही देंगे तो एड्रेस प्रूफ के लिए भी हो जाएगा। और, और डेट ऑफ बर्थ के लिए तो भी आधार कार्ड पे ही डेट ऑफ बर्थ रहता है। ये तीनों के लिए आप आधार कार्ड दे सकते हैं या और कोई भी दे सकते हैं। उसके बाद मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे तो ये रिफ्रेश होगा और आपको ये इंटरफेस देखने को मिलेगा। दोस्तों आपको बता दें, आप जब भी अगर मेक पेमेंट पर कर देंगे उसके बाद आप कोई भी बटन, रिफ्रेश बटन या बैक की नहीं दबाएंगे, नहीं तो आपका पेमेंट भी कट जाएगा और आपका pan card भी नहीं अप्लाई होगा। तो देखिए उसके बाद आपको एक कंटेक्ट डिटेल्स के बारे में आएगा। उसके बाद आपको ये देखने को मिलेगा Aadhaar matching user demography details, इसको आप ओके करेंगे। उसके बाद चेक आधार पे क्लिक करेंगे तो दिख रहा है given U I D linked not with PAN, यानी पैन दूसरे पैन से ये आधार कार्ड लिंक नहीं है। उसके बाद टेलीफोन आईडी कोड इंडिया, ठीक है। उसके बाद एरिया एसटीडी कोड यहाँ पे इंटर करेंगे, अन्यथा छोड़ भी देंगे।
और उसके बाद टेलीफोन नंबर यहाँ पे डालना है। एक और दोस्त आपको हम बात बता दें, अगर जहाँ भी अगर स्टार मार्क रहता है वहाँ पे देना अर्जेंट रहता है, ज़रूरी रहता है। अगर जहाँ स्टार मार्क नहीं होता उसको आप छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद टेलीफोन या मोबाइल नंबर, जिस भी व्यक्ति का आप अगर Pan Card बना रहे हैं उस व्यक्ति का यहाँ पे मोबाइल नंबर फिल करेंगे और उसके बाद उसी व्यक्ति का यहाँ पे हम ईमेल आईडी फिल करेंगे ताकि ये बनने के बाद यहाँ पे नोटिफिकेशन ईमेल पे आ जाए। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे और पेरेंट डिटेल्स में फिल करेंगे। अगर आप अपने Pan Card पर पिता का नाम लाना चाहते हैं तो नो करेंगे, अन्यथा माँ का नाम लाना चाहते हो तो यस करेंगे। तो हम नो किए हैं, यानी इस पे पिता का नाम लाना है तो हमको यहाँ पे पिता का नाम फिल करेंगे, लास्ट नेम और फर्स्ट नेम। अगर आप चाहते हैं कि अपने माँ के नाम Pan Card पर लाने के लिए तो यहाँ पे यस करेंगे और मदर नेम में फिल करेंगे, फादर नेम को ब्लैंक छोड़ देंगे। अगर आप फादर नेम लाना चाहता है तो फादर नेम में उस पर वो नो करेंगे और फादर नेम फिल करेंगे, मदर नेम में छोड़ देंगे और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करेंगे। तो उसके बाद आपको ये इंटरफेस देखने को मिलेगा, एड्रेस डिटेल्स। तो इसमें रेसिडेंशियल एड्रेस फिल करेंगे। इसमें आप flat, door, block number fill करना है। अगर ये सब नहीं है, आप अगर ग्रामीण से आते हैं तो डायरेक्ट आप सन ऑफ करके अपने फादर का नाम फिल कर सकते हैं। उसके बाद name of premises, building name या विलेज नेम इसमें फिल करना है, तो इसमें हम फिल करेंगे। उसके बाद रोड, स्ट्रीट, लेन या पोस्ट ऑफिस इसमें फिल करेंगे और उसके बाद एरिया, लोकेलिटी, टकुल या सब डिस्ट्रिक्ट फिल करेंगे। उसके नीचे आएंगे और डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे और पिन कोड एंटर करेंगे और नीचे स्क्रॉल करेंगे और सोर्स ऑफ इनकम में फिल करेंगे। अगर माइनर होगा तो नो इनकम करेंगे और 18 प्लस से ऊपर होगा तो इसमें कोई भी इनकम ऑफ अदर सोर्स या कुछ भी कर सकते हैं। और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करेंगे। ये थोड़ा रिफ्रेश होगा और मैसेज आएगा please check AO code details. इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे और नीचा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव एड्रेस डिटेल्स फिल करने को आएगा। तो इसके पहले हम जिस तरह डिटेल्स फिल किए हैं फिर उसी प्रकार हमको इसको सबको फिल करना है। तो चलिए फटाफट हम first name, last name, block number, village name, post office name, sub district name और इस डिस्ट्रिक्ट नेम और पिन कोड फिल करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे डिक्लेरेशन देना है। अगर आप 18 प्लस का बना रहे हैं तो हिम सेल्फ हर सेल्फ करेंगे, अन्यथा रिप्रेजेंटेटिव करेंगे अगर आप माइनर का बना रहे हैं तो। तो उसके बाद वेरीफायर नेम अपने आप ले लेगा और उसके बाद वेरिफिकेशन पैलेस, आप जहाँ से वेरिफिकेशन कर रहे हैं वहाँ का प्लेस का नाम डालेंगे और उसके बाद नीचा स्क्रॉल करेंगे और नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करेंगे।
तो उसके बाद डॉक्यूमेंट अपलोड का ऑप्शन आएगा। तो देखिए यहाँ पे बता रहा है आपको डॉक्यूमेंट अपलोड का साइज़ क्या है, आप किस साइज़ में डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे। उसके बाद इसमें कुछ नहीं फिल करना है, डायरेक्ट सबमिट कर देना है। उसके बाद सबमिट करने के बाद ये थोड़ा सा रिफ्रेश होगा और आपके पास ये आ जाएगा। देखिए ये मेरा रिसीविंग है। अगर आप अपने घर का बना रहे हैं तो इसको आप सेव कर लेंगे, अन्यथा अगर किसी कस्टमर का बना रहे हैं तो इसको आप प्रिंट आउट करके दे सकते हैं, जो आगे चल के आपको काम आ सकता है और कस्टमर को भी संतुष्टि हो जाएगा कि ये मेरा pan card apply हो गया है। तो डाउनलोड पीडीएफ फॉर्म पे क्लिक करेंगे और इसको डाउनलोड कर लेंगे और प्रिंट आउट करके और इसको आप फ़ोटो डाल करके डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। तो इसका वीडियो हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे और आपको बताएंगे pan card का डॉक्यूमेंट अपलोड कैसे किया जाता है। तो दोस्तों, आप भी चाहते हैं roinet का pan card बनाने का आईडी लेना चाहते हैं तो डिस्प्ले पे शो या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, उस नंबर पे आप call या sms करके आप आईडी ले सकते हैं और किसी का भी pan card apply आप घर बैठे कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल में नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि ऐसे ऐसे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thanks for watching the video.